NewsClick की तरफ से आप सबका खबरची भाषा के साथ मीडिया पर खरी खरी कार्यक्रम में स्वागत है।
We are against the death penalty. They pick up these politically correct causes.
इसलिए उनको इमरजेंसी याद आ रही है।
हिंसा भड़काने के लिए आपको जिम्मेदार ठहराया।
वाह मोदी जी वाह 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 मोदी।
इस कार्यक्रम में हम बात करेंगे मीडिया पर और यह कार्यक्रम न्यूज़ क्लिक पर नया है और उम्मीद है कि यह आपके साथ एक लंबा सफ़र तय करेगा। मीडिया पर खरी खरी में हम कोशिश करते हैं उन खबरों के बारे में बात करने की जिन्हें मीडिया ने दिखाया या जिन पर चुप्पी साधी रखी। सबसे पहले आज इस कार्यक्रम में हम बात करेंगे एक अहम पर्दाफाश के बारे में, एक चौंकाने वाले एक्सपोजे के बारे में, जिस पर पूरे मीडिया ने साजिशाना ढंग से चुप्पी साधी रखी। इसे अंजाम दिया पटना के कशिश न्यूज़ चैनल ने। पटना के कशिश न्यूज़ चैनल ने हिंदू और गौ रक्षा के नाम से चल रहे तकरीबन 90 संगठनों पर पाँच घंटे का कार्यक्रम किया। इसे देखकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। पता चलता है कि नफरत के कारोबारी हिंदू राष्ट्र के नाम पर, हिंदू उन्माद के नाम पर किस तरह से युवाओं को भ्रमित कर रहे हैं, भड़का रहे हैं, उनके हाथों में हथियार सौंप रहे हैं और ये हथियार आ कहाँ से रहे हैं। किस तरह से बिहार और झारखंड को उग्र हिंदुत्व की प्रयोगशाला के तौर पर विकसित किया जा रहा है, इसके पीछे कौन सी ताकतें, कौन से चेहरे हैं, ये सारे के सारी चीज़ों को एक जगह लाने का काम इस न्यूज़ चैनल ने किया और इसको बहुत बहादुरी से दिखाया संतोष सिंह ने।
जिस जगह से हमने अपनी पत्रकारिता की करियर शुरुआत की शुरुआत की थी, अचानक न कभी वहाँ हिंदू मुस्लिम के बीच विवाद था, न जाति मजहब के बीच कोई विवाद था। अचानक ऐसी कौन सी घटना घटी जो दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए।
इस बहादुराना काम के लिए संतोष सिंह बधाई के पात्र हैं कि उन्होंने कितने सीमित संसाधनों में इतने महत्वपूर्ण एक्सपोजे का को अंजाम दिया और बिहार और झारखंड की धरती पे जो लगातार धर्म के नाम पर नफरत फैलाई जा रही है उसको हमारे सामने रखा। बिहार झारखंड के औरंगाबाद, आरा, समस्तीपुर, रामगढ़, कोडरमा और रोसड़ा आदि इलाकों में अगर आपको याद हो तो अचानक ही रामनवमी के आसपास सांप्रदायिक हिंसा उन्माद फैली थी। अचानक ही भगवा कपड़े पहने, भगवा गमछे डाले, चश्मा लगाए, बाइक पर, गाड़ियों में युवाओं का एक जत्था का जत्था अलग-अलग मोहल्लों से, बस्तियों से गुजरता हुआ दिखाई दिया था। इनमें से अधिकांश हथियारबंद थे और मुसलमानों के खिलाफ नफरत भरे हुए स्लोगन्स, नारे लगा रहे थे। आखिर ये लोग कौन थे? ये लोग कहाँ से आए थे? इनके पीछे की जो राजनीति थी, जो संगठन थे, वो कौन थे? इस एक्सपोजे में उन्होंने बताया कि आखिर जो नौजवान सड़कों पर उतरा हुआ है, हिंसक नारे लगा रहा है, तलवारें हाथ में हैं, उनकी बार, उनके दिमाग में क्या चल रहा है, उन्हें सड़क पर उतारने वाली ताकतें कौन हैं, कौन से वो संगठन हैं? अगर 90 संगठन ऐसे उतरे हुए हैं और काम कर रहे हैं, इनके पीछे के लोग कौन हैं? ये सारी बातें इस एक्सपोजे में दिखाई गई हैं, बातचीत की गई है। बहुत अहम एक्सपोजे इस छोटे से न्यूज़ चैनल ने किया। लेकिन अगर आपको याद हो, कुछ समय पहले जैसे कोबरा पोस्ट ने एक एक्सपोजे किया था जिसमें बताया था कि मीडिया की जो अलग-अलग घराने हैं वो किस तरह से अपनी खबरों को बेचने के लिए तैयार हैं, किस तरह से सांप्रदायिक उन्माद फैलाने के लिए एक संगठन जाता है, एक स्टिंग ऑपरेशन उन्होंने किया था और उस पर भी, उस स्टिंग ऑपरेशन पर भी खामोशी थी। उसी तरह से संतोष सिंह के इस एक्सपोजे पर पूरे मीडिया में खामोशी दिखाई देती है। इसमें बताया गया कि किस तरह से जो विभिन्न संगठन हैं वो क्या बोल रहे हैं, उनको किस तरह का राजनीतिक वर्चस्व हासिल है। इसमें आपको दिखाई देगा कि हिंदू समाज पार्टी के कमलेश तिवारी की एक बाइट है जिसमें वो सार्वजनिक तौर पर मुसलमानों को भारत से खदेड़ने की बात करते हैं।
अगर उस मोहल्ले में जहाँ सौ हिंदू हैं और सौ घर में हथियार है, सौ हथियार एक साथ निकल आए, तो मैं समझता हूँ कि दंगाइयों की हिम्मत नहीं होगी कि वो हिंदुओं पे हमला कर सके। तो हिंसा को हिंसा ही खत्म करती है। आप कहिए कि हिंसा को हम अहिंसा से खत्म कर लें तो गर्दन काट दी जाएगी।
वह खुले आम बोलते हैं कि हर घर में गोडसे पैदा होना चाहिए, गांधी की इस देश को ज़रूरत नहीं है। और इसके बारे में ये भी बताया गया है कि इनको उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ किस तरह से संरक्षण देते हैं, उनको सुरक्षा मिली हुई है और उस सुरक्षा के तहत ही वो बिहार और झारखंड की धरती में नौजवानों को उकसा रहे हैं और बता रहे हैं कि हथियार उठाना, इस संविधान को बदलना क्यों ज़रूरी है। वो सीधे-सीधे संविधान को चुनौती देते हैं और कुछ नहीं होता है। वो सीधे-सीधे नौजवानों से कहते हैं कि अगर तुम हिंदू हो तो तुम्हें हथियार उठाना चाहिए, हथियार लेना चाहिए और मुसलमानों को इस देश से खदेड़ना चाहिए।
हमारा पहला उद्देश्य है कि हम भारत से मुसलमानों को खदेड़ेंगे।
ये सारी बातें अगर एक टीवी चैनल के पास हैं, अगर ये एक्सपोजे है, अगर ये बताता है कि किस तरह से जो नफ़रत के बीज हैं वो युवा मन में, युवा दिमागों में बोए जा रहे हैं, तो मुझे लगता है ये एक ऐसे एक्सपोजे था जिसको देश भर में बताना चाहिए था, फैलाना चाहिए था, जिस पे मीडिया को चर्चा करनी चाहिए थी, प्राइम टाइम पे चर्चा होनी चाहिए थी और पता होना चाहिए था कि जो देश की, देश में अमन के खिलाफ ताकतें हैं ये किस तरह से सीधे-सीधे हमारी जमहूरियत, हमारे लोकतंत्र को खतरा कर रही हैं, उस पर हमला बोल रही हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। मेरा आपसे सवाल है, खुद अपने से सवाल है, तमाम अपने संगी साथियों से सवाल है कि आखिर क्यों हम ऐसे ज़रूरी बातों पर, ऐसे ज़रूरी सवालों पर, ऐसे ज़रूरी पर्दाफाशों पर सोची समझी चुप्पी हासिल करते हैं। क्यों हम चुप रहते हैं? क्यों हम नहीं दिखाना चाहते हैं? जबकि ये पूरा जो एक्सपोजे है ये बताता है कि नौजवानों को कैसे फंसाया जा रहा है। और संतोष सिंह से बात करने के बाद पता चलता है, उन्होंने अपने फेसबुक पोस्ट पे भी लिखा है कि कई नौजवान बाद में देखने के बाद उनके घर परिवार वाले दबाव डालते हैं उनके ऊपर और कहते हैं कि ये रास्ता सही नहीं है, इस रास्ते पे जाने के बाद पूरा का पूरा उनका जीवन जेल के भीतर कट सकता है, वो एक औजार के तौर पे इस्तेमाल हो रहे हैं। यानी कि ये पूरी प्रक्रिया कि किस तरह से उनको फंसाया जा रहा है, फिर उसके बाद उनको पता चलना, उनके घर वालों तक अप्रोच करना, ये एक पूरी प्रक्रिया अपनाई जाती है हमारे मीडिया में ही। लेकिन जो मुख्य धारा का मीडिया है इस पे खामोश रहता है। ये खामोशी बहुत ख़तरनाक है। तो यह तो बात हुई कि मीडिया ने क्या खबर नहीं दिखाने की सोची और क्यों नहीं दिखाने की सोची, ये सवाल आपके सामने है। दूसरी जो एक है अहम खबर मैं आपके साथ चर्चा करना चाहती हूँ वह है सहारनपुर भीम आर्मी से जुड़ी हुई खबर है। भीम आर्मी के एक नेता के भाई सचिन वालिया की मौत होती है, गोली लगती है और इसे लेके तमाम तरह के संदेह पैदा होते हैं, क्योंकि जैसा कि हम आप सब जानते हैं कि भीम आर्मी के नेता चंद्रशेखर रावण जेल में है, उन पर रासुका लगी हुई है। योगी आदित्यनाथ की सरकार उन्हें बाहर नहीं निकलने देना चाहती है और दलित समाज में इसे लेकर गहरा आक्रोश, गहरी चिंता और गहरा डर है। ऐसे में भीम आर्मी के नेता के भाई की मौत लेकिन इस पे उस इलाके में तो चर्चा है, लेकिन मीडिया में इसे लेकर सन्नाटा है, कोई बात नहीं करना चाहता, कहीं पर कोई विमर्श नहीं है। अभी उत्तर प्रदेश सरकार छानबीन करके लेकर आई है कि वह एक फ्रेंडली फायर में उनकी मौत हुई। एक दोस्त थे, दोस्त ने गोली चलाई और उसमें उनकी मौत हुई। मेरा सवाल है कि मौत कैसे भी हुई हो, इसकी पड़ताल ज़रूरी है और ख़ास तौर से एक ऐसे इलाके में वह मौत हुई है जहाँ इतना संदेह है, जहाँ इतना बर्बर पुलिसिया दमन है। ऐसे में यह सवाल उठना ज़रूरी है कि भीम आर्मी और उससे जुड़े हुए लोगों पर जिस तरह का पुलिसिया दमन हो रहा है, जिस तरह से उस पूरे इलाके को घेरा गया है, जिस तरह से चंद्रशेखर रावण जेल में है, क्या यह सारी चिंताएँ हमारी आपके मीडिया की नहीं होनी चाहिए? कर्नाटक में सरकार किसकी बने, इसे लेकर Congress, भाजपा, जनता दल सेक्युलर के साथ साथ मीडिया घराने भी बेहद बेचैन हैं। वे भी अपने नैतिकता के घोड़े दौड़ाए जा रहे हैं, संपादकीय लिखे जा रहे हैं। न्यूज़ एंकर, रिपोर्टर्स, संपादक, सारे के सारे लोग बेचैन हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि बहुत अनैतिक हो जाए।
Knows very well that it's a desperate situation for the Congress, having lost this election as well.
Knows what? But you're 115 right now for BJP.
They would definitely, no, no, I mean, the Election Commission's uh, site says.
Top news anchor तो नैतिकता की गंगा में डुबकी लगाकर घोषित कर रहे हैं कि Congress जो कर रही है वो घोर रूप से अनैतिक है और इससे लोकतंत्र, जमहूरियत गहरे संकट में फंस जाएगा अगर सरकार भाजपा की नहीं बनी तो। सवाल ये है कि क्या इनके पेट में ऐसी मरोड़ तब भी उठी थी जब गोवा, मेघालय, मणिपुर में सरकार उस पार्टी की नहीं बनी थी जिसके पक्ष में जनादेश था? नहीं, तब कहीं से भी ये बात नहीं उठी थी कि सिर्फ दो सीटें पाकर और पोस्ट अलायंस करके BJP ने सरकार कैसे बनाई। तब कहीं से भी ना तो जमहूरियत संकट में थी, ना लोकतंत्र संकट में था। तब यह था कि जो भारतीय राजनीति के चाणक्य हैं अमित शाह, उनकी जो स्किल है कि कितने भी सीटें मिलें लेकिन उनके अंदर कुव्वत है सरकार बनाने की, उस कुव्वत पे चर्चा थी। ध्यान से देखिए कि जब परिणाम आए उसके बाद भी तमाम टीवी चैनल यह बताने में लगे हुए थे कि मोदी और अमित शाह की जो जोड़ी है कैसे वो नंबर वन जोड़ी है और इसको काउंटर करने का, इसको मात देने का अभी किसी के पास कोई उपाय नहीं है। लगातार हमें दिखाया जा रहा था कि कितनी रैलियां की, कितनी चीज़ें हुई, कितना जनादेश है हम सबके सामने है। चुनाव के दौरान किस तरह से मीडिया ने कवरेज की ये भी हमारे सामने है।
लेकिन मीडिया में जो प्रोजेक्शन था, मीडिया के ज़रिए जो अवधारणा बन रही थी या बनाई जा रही है, चिंतनीय है। उस पर मुझे लगता है विचार करना बहुत ज़रूरी है। और कर्नाटक वाला ख़ास तौर से जो मसला हो रहा है, यह एक सबक है जिससे बहुत कुछ सीखा जा सकता है मीडिया के बारे में। इसके साथ साथ एक चीज़ और जिस पे मीडिया ख़ास तौर से ध्यान नहीं दे रहा, और कर्नाटक चुनाव में भी ऐसा हुआ है। जिस दिन मतदान था उस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेपाल यात्रा पर थे। आप ध्यान दीजिए कि उस दिन पूरे दिन मीडिया ने उस यात्रा को लाइव काटा। उससे पहले ही बन गया था कि सीता मैया की डोली कहाँ से गई, मायका कहाँ है, ससुराल कहाँ है, यानी कि जो पूरा हिंदुत्व का एजेंडा है उसका ध्वजवाहक मीडिया बना हुआ था।
सीधे जनकपुर से आप हमारी ये खास पेशकश देख रहे हैं, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच चुके हैं दो दिन की नेपाल यात्रा पर अपने जनकपुर धाम, जिसमें पहले भी आने वाले थे। और लोगों का दरअसल उत्साह इसीलिए बढ़ रहा है क्योंकि यहाँ पर सुरक्षा कर्मियों को अलर्ट पर डाल दिया गया है।
अभी प्रधानमंत्री को टोकन ऑफ लव दिया जा रहा है, वहां पर पूरे मंदिर में दर्शन करवाए जा रहे हैं। और जैसा स्वामी विक्रम आचार्य विक्रमादित्य बता रहे थे कि वो सिर्फ एक मंदिर नहीं है, वहां पर बहुत से छोटे-छोटे मंदिर हैं जिनका दर्शन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं।
जबकि उस तरह की कवरेज किसी और के साथ लाइव नहीं आप दिखा सकते। लेकिन अगर आप याद करिए पिछले तमाम जो विधानसभा चुनाव हुए हैं उसमें मतदान के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक खासियत है, बहुत सोची समझी खासियत है कि वह ऐसा एक प्रोग्राम रखते हैं देश में या विदेश में जिसे लाइव काटा जाता है और पूरे देश में मीडिया घराने अलग-अलग भाषाओं में उसका लाइव प्रसारण करते हैं। क्या ये जनादेश को मैनिपुलेट करने का काम नहीं है? क्या इस पे हमें सवाल उठाया नहीं, उठाना नहीं चाहिए कि हम किस चीज़ को लाइव काट रहे हैं, क्यों लाइव काट रहे हैं? यह सवाल नहीं उठता है। और यह सवाल ना उठना, मीडिया का लाइव काटना, इस पे खबरें देना, एक दिन पहले से खबरें लगातार देते जाना कि बस कहाँ से कहाँ चलेगी, कैसे जाएगी, कहाँ पहुँचेंगे नरेंद्र मोदी, उसके बाद क्या करेंगे। वह देश के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन वही देश के प्रधानमंत्री कर्नाटक चुनाव के स्टार कैंपेनर हैं। तो ये जो एक पूरा का पूरा जनादेश को प्रभावित करने की योजना में मीडिया एक औजार बनता है, यह एक गंभीर परिस्थिति है। यह एक ऐसी रणनीति है जिसका काट अभी तक हमारे पास नहीं है और मुझे लगता है ये सवाल उठाया जाना ज़रूरी है। आज खबरची भाषा मीडिया खरी खरी में बस इतना ही। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होती है कुछ चुभते हुए सवालों के साथ, कुछ बेहतर कल के लिए आगे बढ़ते हुए। शुक्रिया, सलाम, नमस्कार।
We are against the death penalty. They pick up these politically correct causes.
इसलिए उनको इमरजेंसी याद आ रही है।
हिंसा भड़काने के लिए आपको जिम्मेदार
वाह मोदी जी वाह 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 मोदी।